Assalamualaikum नाज़रीन, आज हम बना रहे हैं Tuaam e Lazeez के किचन में Purani Delhi स्पेशल nihari. इसके लिए हमने आठ से दस काली मिर्च लिए हैं, दो छोटी इलायची लिए हैं, छोटा टुकड़ा दो इंच का कम से कम दालचीनी लिया है, पांच हमने लौंगें ली हैं। यह हम nihari का मसाला बना रहे हैं। एक छोटा पीस हमने जावित्री का लिया है, एक चौथाई हमने ये जायफल का लिया है, ये देखें इसे जायफल कहते हैं, इसमें हमने एक चौथाई पीस लिया है। एक चम्मच हमने सौंफ ली है, एक बड़ा चम्मच कोरिएंडर सीड्स लिए हैं, एक चम्मच ज़ीरा लिया है। इस सबको हमने दरदरा पीसना है। एक बड़ी इलायची ली है। ये फूल चक्री आती है स्टार एनिस, ये हमने आधी ली है। दो अदद पीपली ली है, ये आराम से मार्केट में मिल जाती है। एक चम्मच इसमें सौंठ पाउडर डाला है। हम ये इसलिए डाल रहे हैं क्योंकि हमारा ये अज्जा कम है, मिक्सी में अच्छी तरह पिस नहीं पाएंगे, इसलिए इसको क्वान्टिटी ज़्यादा करने के लिए हमने पाउडर भी इसमें मिला दिए। दो चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर लिया है, एक से डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच नमक। इस सबको अच्छी तरह से हमने ग्राइंड कर लिया, फाइन पेस्ट बना लिया। प्रेशर कुकर में हमने कम से कम डेढ़ कप ऑयल लिया है और हमने तकरीबन तीन छोटे अदद के प्याज को पीस के अलग रख लिया है। अब इस तेल में हमने दो चम्मच लहसुन अदरक का डाला और आधा किलो बड़े का गोश्त डाला। आप चाहें तो मटन में भी बना सकते हैं, चिकन में भी बना सकते हैं, मेथड सेम रहेगा। इसको हम अच्छी तरह से भूनेंगे, कम से कम पाँच मिनट इसको अच्छी तरह से भून लेना है। हमारे वीडियो को लाइक करें, प्लीज़ पूरा देखें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें कमेंट करके बताएं हमारी वीडियोस आपको कैसी लगती हैं। आपके कमेंट्स हमारे लिए बहुत अहम हैं और हमारे हौसले को बढ़ाएं। और प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें एंड कमेंट्स भी ज़रूर करें, हौसला बढ़ता है। प्लीज़। हमने जो nihari का मसाला बना के रखा था वो ये गोश्त को अच्छी तरह भूनने के बाद वो मसाला हम इसमें डाल देंगे। वो हमने मसाला इतना ही बनाया था कि इस, इस आधा किलो गोश्त में वो प्रॉपर रहा है, क्योंकि थोड़ा हमारे घर में स्पाइसी भी खाया जाता है। आप अपने हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से मसाले को कम ज़्यादा कर सकते हैं। हमने जो प्याज पीस के रखी थी वो हम दो बड़े चम्मच इसमें मिला देंगे और इसको अच्छी तरह से मिला देंगे। इसमें हम तकरीबन डेढ़ गिलास पानी डालेंगे और प्रेशर कुक करेंगे। इसमें हम एक सीटी देंगे और उसके बाद हम हल्की आंच पे इसे पकाएंगे, क्योंकि बड़े का गोश्त थोड़ा पकने में टाइम लेता है, गलने में टाइम लेता है, इसलिए हम इसे हल्की आंच पे पकाएंगे।
ये हमारा गोश्त पक चुका है। अब हमने इसको खोल के देखा, हमने इतना पकाना है कि हमारा गोश्त एक्स्ट्रा गला हुआ हो। nihari में ज़्यादा गला गोश्त ही ज़्यादा अच्छा लगता है। हमारा गोश्त उसी हिसाब से बहुत बढ़िया गल चुका है। अब इसमें दो चम्मच मैदे को लिया हमने और उसको पतला घोल बना लिया और वो हम इसमें चलाते हुए थोड़ा थोड़ा करके मिलाएंगे ताकि लम्स ना बने। जब ये मैदा डाल देंगे हम इसमें, उसके बाद हम इसे थोड़ी देर और पकाएंगे ताकि मैदा और nihari जो एक कच्चापन होगा मैदे का वो पूरी तरह से ख़त्म हो जाए। इसको पाँच मिनट हम ढक के पका लीजिए, पाँच मिनट भी नहीं बल्कि दो तीन मिनट। उसके बाद आप इसे सर्व कर लें, डिश में निकाल लें। इसे कटे हरे मसाले से गार्निश करें, सर्व करें और दुआएं पाएँ, दुआएं लें और दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलेंगे। अल्लाह।